Badrinath में ये विरोध की चिंगारी यूं ही नहीं उठी है, यूं ही नहीं लोग प्रशासन के खिलाफ आवाज बुलंद करने उतर गए हैं। ये विरोध उन लोगों के जहन में पैदा हुए असमंजस के बाद शुरू हुआ है जिनके आशियाने बदलाव के लिए लाए गए मास्टर प्लान के तहत उजाड़ दिए गए। प्रदेश सरकार ने बद्रीनाथ में कायाकल्प का फैसला लिया, बनाया गया मास्टर प्लान अब जमकर हो रहा घमासान। इसी को लेकर बद्रीनाथ मूल निवास भू कानून समन्वय संघर्ष समिति अब लोगों के बीच उतरी है। बद्रीनाथ मास्टर प्लान के प्रभावितों ने बद्रीपुरी में सांकेतिक प्रदर्शन कर विरोध दर्ज किया। इस मौके पर भविष्य में आंदोलन की रणनीति भी तैयार की गई। संघर्ष समिति ने मास्टर प्लान से प्रभावित लोगों से मुलाकात की, साथ ही स्थानीय लोगों ने भी अपनी समस्याएं समिति के सामने रखी। मंगलवार को मूल निवास भू कानून समन्वय संघर्ष समिति ने मास्टर प्लान के तहत बद्रीनाथ में चल रहे निर्माण कार्यों का जायजा लिया। इस मौके पर समिति के संयोजक मोहित डिमरी ने कहा कि मूल निवासियों को विश्वास में लिए बगैर बद्रीनाथ में निर्माण कार्य चल रहा है। आरोप लगाया कि मास्टर प्लान को लागू करने में नियमों की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं और मूल निवासियों, हक हकूकधारियों को अपनी आपत्ति दर्ज करने का मौका भी नहीं मिला है। बद्रीनाथ में मास्टर प्लान कैसे लागू हो, इसके लिए Uttarakhand urban and country planning and development act में व्यवस्था है। बावजूद इसके सरकार स्थानीय लोगों को विश्वास में लिए बगैर और आपत्तियां दर्ज करने का मौका दिए बगैर ही लोगों के घर तोड़ रही है।
आज देखिए, बद्रीनाथ में मास्टर प्लान के तहत यहाँ पे निर्माण कार्य चल रहा है और इसके चलते जो यहाँ के हक हकूकधारी हैं, जो यहाँ के मूल निवासी हैं, उनके जो अपने पुराने भवन यहाँ पे बनी थी, जो दुकानें उनकी यहाँ बनी थी, उनको उजाड़ा जा रहा है और अभी तक उन्हें ये नहीं बताया गया है कि उनके पुनर्वास कहाँ होगा, विस्थापन की सरकार की क्या नीति है, उनको कितना मुआवजा मिलेगा। ऐसे में जितने भी प्रभावित लोग हैं वो एक तरह से संशय में है, वो बेघर हो गए हैं, आगे उन्हें कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। हम ये चाहते हैं जितने भी लोग भी प्रभावित हैं, सरकार उनको विश्वास में लेकर यहाँ पे निर्माण कार्य करे, उन्हें अंधेरे में न रखे। हम लगातार ये लोग इस मांग को लेकर आंदोलन कर रहे हैं कि सरकार उन्हें सुरक्षित स्थान पर विस्थापित करे, उनके लिए मुआवजे की उचित व्यवस्था हो, लेकिन इस पर सरकार ध्यान नहीं दे रही है, इसके बजाय उनकी भावनाओं को तोड़ा जा रहा है।
मास्टर प्लान प्रभावितों के बीच उतरी संघर्ष समिति के मुताबिक भले ही मंदिर के चारों ओर 75 मीटर के दायरे में अधिग्रहण हो रहा हो, लेकिन 90% लोग ऐसे हैं जिन्होंने इसके लिए कोई एनओसी नहीं दी है और ना ही उनको कोई मुआवजा मिला है। ऐसे में लोग इस निर्माण का विरोध तब तक करेंगे जब तक कि इन लोगों को पूरा मुआवजा नहीं मिल जाता। स्थानीय कई सालों से होटल, रेस्टोरेंट, ढाबा, प्रसाद सामग्री, कपड़ा और बर्तन बेचकर अपनी जीविका चला रहे हैं, लेकिन प्रशासन ने मार्च में बिना कोई नोटिस या समय दिए उनका सब कुछ तोड़कर मिट्टी में मिला दिया, जबकि सरकार की तरफ से ना तो लोगों को ये बताया गया कि कहां उनको पुनर्वास मिलेगा और घर तोड़ने के बदले कब कितना मुआवजा दिया जाएगा।
देखिए, जो मास्टर प्लान के तहत बद्रीनाथ को उजाड़ने का काम हुआ है, मूल निवासियों को उजाड़ने का काम हुआ है, ये बहुत ही दुर्भाग्य है, क्योंकि ये इतना दुर्भाग्यपूर्ण है क्योंकि जो मूल निवासी थे, जो यहाँ के हक हकूकधारी थे, उन लोगों ने, उनके पूर्वजों ने अपने खून पसीने की मेहनत से इस बद्रीनाथ को पूरे विश्व में प्रसिद्धि दिलाई और आज उन्हीं के मकानों को तोड़ा गया, उनको पुनर्वास की कोई नीति नहीं दी गई। और ऐसा भी हुआ है कि जो भवन मास्टर प्लान में नहीं आ रहे थे वो भी टूट गए। पंचभैया मोहल्ला जो मंदिर के पास है उसका सबसे बड़ा उदाहरण है, वो भी टूट गया।
संघर्ष समिति का आरोप है कि बद्रीनाथ में बड़े पैमाने पर हो रहे बदलाव कार्य के तहत स्थानीय लोगों की जमकर उपेक्षा हो रही है। पहले प्रशासन ने मास्टर प्लान के तहत लोगों के घर उजाड़ दिए, इसके बाद बाहरी कंपनियों को काम आवंटित कर दिया गया, जहां रोजगार देने में भी स्थानीय लोगों के बजाय बाहरी लोगों को प्राथमिकताएं दी जा रही हैं। इसी को लेकर मूल निवास और भू कानून संघर्ष समिति आर पार के मूड में आ गई है। समिति की तरफ से सांकेतिक विरोध के बाद प्रशासन के सामने बड़े आंदोलन की चेतावनी भी दी गई है। अब देखना यह होगा कि प्रशासन इन मांगों को मानकर लोगों के साथ समन्वय से काम करता है या फिर बद्रीनाथ में फिर से बड़े आंदोलन की आहट हो गई है। Bureau report, Shresth Uttarakhand.
Shresth Uttarakhand पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें, बेल आइकन दबाएं और देखते रहें shresth uttarakhand.